भारत माता की नम्मा सबका साथ सबका विकास मंत्रदा स्फूर्ति यादा भगवान बस्वेशर अवरीगे नमस्कार कड़ू बेडगाविया कुंदा मत्तू बेडगाविया जानरा पत्त पृति येड़ू मरियलागदासी बेडगाविया नन्ना बंदू पहिनियर गे नमस्कार कड़ू बेडगाविया की जनता का प्यार और आशिदवाद अतुनिया है ये प्यार ये आशिदवाद पाकर हम सब को आपकी सेवा के लिए हमें दिन रात मेहनत करने की प्रेणा मिलती है आपक्या ये आशिदवाद हमारे लिए प्रेणा शक्ति बन जाता है बेडगावि की धर्ति पराना किसी तीर्थ यात्रा से कम नहीं होता ये कित्तूर की रानी चन्नम्मा और करांती वीर संगोली रायाना की भूमी आए देश आज भी इन्हें वीरता और गुलामी के विरुद आवाज उठाने के लिए याद करता है साथियों आज की लड़ाई हो या फिर उसके बार धारत का नवनिर्माण बेड़गावी की महत्वपण भूमी का हमेशा रही है आज कल हमारे देश में करनाटका में स्टार्ट अप्स की खुब चर्चा होती है लेकिन एक तरह से देखे तो बेड़गावी में तो सो साल पहले ही स्टार्ट अप्स की शुरुवात हो गई थी सो साल पहले मैं आपको याद कराने आया हूँ बाबु राव पुसालकर बाबु राव पुसालकर जी ने सो साल पहले यहाँ एक छोटी सी यूनिट की स्थापित के सापना की थी तब से बेड़गावी अनेक तरह की इंडिस्ट्री के लिए इतना बड़ा बेज बन गया है बेड़गावी के इसी भूमिका ने डबल इंजिन सरकार इस दशक में और ससक्त करना चाहती है भाई और भेनों आज जिन प्रोजेक्ट का लोकारपणों और सिलान्यास किया गया है उनसे बेड़गावी के विकास में नई गती आएगी सैकड़ो करोर रुपिय के प्रोजेक्ट्स कनेक्टिविटी से जुड़े है पानी की व्यवस्ता से जुड़े हुए है आप सभी को इन सारी विकास की योजनाओं के लिए इस छेत्र की प्रगती का एक मजबूत गती देने के इस अवसर पर मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ आज बेड़गावी से पूरे हिंदुस्तान को भी बेट स्वगाद मिली है हिंदुस्तान के हर किसानों को आज करनाटरका से जोड़ा है बेड़गावी से जोड़ा है आज यहां से पी-एम किसान सम्मा निधी की एक और किस्त भेजी गई है सिर्फ एक ही बटन दबा कर एक ही क्लिक पर देश के करोड़ों किसानों के बैंक खाते में सोला हजार करोड रुपिये पहुँचे हैं यहां जो मेरे रायतू बंदू है न वो अपना मोबैल देखें को तो मेसेज आ गया होगा दुनिया के लोगों को भी अजूबा होता है और इतनी बड़ी रकाम सोला हजार करोड रुपिया पल भर में और कोई बिचोलिया नहीं कोई कटकी कंपनी नहीं कोई करप्शन नहीं सीधा सीधा किसान के खाते में अगर कॉंग्रेस के राज होता तो प्रदान मंत्री कहते थे कॉंग्रेस के केक रुपिया भेटते हैं पंदरा पैसा पहुंचता है अगर आज उन्होंने सोला हजार करोड का सोचा होता तो आप सोचिए बारा तेरा हजार करूर रुपिया कहीं गयव हो गया होता लेकिन ये मोदी की सरकार है पाई पाई आपकी है आपके लिए है मैं करनाट का सहीद पुरे देश के किसान भाई बेहनों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ होली के त्योहार के पहले मेरे किसानों को ये होली की भी शुब कामनाए है भाई और भेनों आज का बदलता हुआ भारत हर बंचित को वरियता देते हुए एक के बाद एक विकास के काम कर रहा है हमारे देश में दसकों तक छोटे किसानों को भी नजर अंदाज किया गया था भारत में असी पचासी प्रतीवसत छोटे किसान है अब यही छोटे किसान बाजपा सरकार की प्राक्पिक्ता में है पी एम किसान सम्मान निजी के माज़्यम से अब तक देश के छोटे किसानों के बैंक खातों में करीब करीब डाई लाग करोड रुपिये जमा कराए जा चुके है आप बोलेंगे कितने किये हैं डाई लाग करोड कितने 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 डाई लाग करोड रुपिया किसानों के बैंक खातों में जमा हुए इसमें भी पच्चास हजार कडोर रुपिय से ज्यादा पैसे हमारी जो माताई बेहने किसानी के करती हैं उनके खाते में जमा हुए है ये पैसे किसानों की छोटी छोटी जरुतों को पुरा कर रहे है इन खर्चों के लिए अब उन्हें किसी दूसरे के सामने हाथ नहीं फैलाना पड़ता ब्याज खाओ लोगों के शर्ण नहीं जाना पड़ता बहुत उंचा ब्याज देखर के रुपिय नहीं लेने पड़ते साथियों साल 2014 के बाद से देश लगातार क्रिशी में एक सार्थक बनलाव की तरब बढ़ रहा है भाजपा सरकार में हम क्रिशी को आदुनिक्ता से जोड रहे हैं क्रिशी को भविष्य के लिए तैयार कर रहे हैं साल 2014 में जब देश ने हमें सेवा करने का आउसर दिया तो भारत का क्रिशी के लिए बजट ये आकड़ा याद रखोगे आप लोग याद रखोगे जरा जोड से तो बोलिए याद रखोगे देखे जब हम आए थे 2014 में सेवा के लिए आपने मोका दिया था तब भारत का क्रिशी बजट पचीस हजार करोर रुपिय था कितना कितना इस वार्थ हमारा क्रिशी बजट एक लाग पचीस हजार करोर रुपिय से ज़्यादा है यानि पांच गुना ज़्यादा बड़ोत्री हुई है ये दिखाता है कि बीजेपी सरकार किसानों को मदद करने के लिए कितनी गंबीर है कितनी सक्रिय है हमने टेक्नोलोजी पर बल दिया जिसका लाग में किसानों को हो रहा है आप कल्पना कर सकते हैं अगर जनदन बैंक खाते ना होते मुबाइल कनेक्शन न बढ़ता आधार न होता तो क्या ये सब संभव होता क्या हमारी सरकार जादा से जादा किसानों को किसान क्रेडिट कार से भी जोड रही है कोशिच यही है कि किसानों के पास बैंक से मदद पाने की सुविदा लगाता रहे हमेशा रहे साथियों इस वर्ष का बज़े हमारी खेती की आज की स्थिती के साथ साथ बविश की जरूरतों को भी एड्रेस करता है आज की जरूरत बंदारण की है स्टोरेज की है क्रिशी में आने वाली लागत को कम करने की है छोटे किसानों को संगठित करने की है इसलिए बज़ेट में सेक्रो नई बंदारण सुविदाये बनाने पर बल दिया गया है इसके साथ साथ सहकरिता के स्थर पर विस्तार करके उसका पर हमने अभुद्पुर्वफ फोकस किया है प्राकृतिक खेती को प्रमोट करने के लिए भी अनेक कदम उठाए गए है प्राकृतिक खेती से किसान की लागत में बहुत कमी आने वाली है नेच्रल खेती में किसानों को सबसे बड़ी समस्या खाद और कितना सग बनाने में आती है अब इसमें किसानों को मदद करने के लिए हजारों सहायता केंद्र बनाए जाएंगे किसान की लागत बढाने में केमिकल फर्टिलाइजर की भुमी का अधीक होती है अब हमने किसानों के लिए पी-एन प्रणाम योजना शुरू की है इसके माध्यम से केमिकल फर्टिलाइजर का प्रयोग कम करने वाले राज्यों को केंद्र से अतिरिक्त मदद मिलेगी भाईयो और बहनों हम देश की क्रशी को बविश्की चुनोतियों को देखते विए हमारी पूरी किसानी ग्रामिन अर्थे ववस्ता इसमें नए प्रान लाने के लिए हम करत निष्टईयें बल दे रहे हैं त्राइमेट चेंज के कारण कितनी समझ से आ रही है यह हमारा किसाना जनुभव कर रहा है इसलिए अब हमें अपनी पुरानी परंपराओं की ताकत को फिर से याद करना होगा हमारा मोटा अनाज और मैं तो देख रहा था मोटे अनाज की सुन्दरता भी कितनी अच्छी है हमारा मोटा अनाज हर मौसम हर परिस्तित को जेलने में सक्चम है और ये सुपरफूर है मोटा अनाज सुपरफूर है यह अधिक पोशक भी होता है इसलिए इस वर्ष के बजेट में हमने मोटे अनाज को स्री अन्न के रुप में नई पहचान दी है और करना टका तो स्री अन्न के मामले में दुनिया का एक बड़ा केंद्र और ससक्त केंद्र है यहां तो स्री अन्न को पहले से ही सिरी धान में कहा जाता है अनेक प्रकार के स्री अन्न यहां का किसान उगाता है करना टका की बीजेपी सरकार हमारे मुख्यमंत्री जी के नेत्रुत्व में इसके लिए किसानों को मदद भी देती है मुझे याद है कि रहिता बंदू यदुरप्पजी ने स्री अन्न को पुर्चान देरे के लिए यहां कितना बड़ा भ्यान चलाया था अब हमें इस स्री अन्न को पुरी दुनिया में पहुचाना है स्री अन्न को उगाने में लागत भी कम है और पानी भी कम लगता है इसलिए यह छोटे किसानों को डबल बेनिफिट देने वाला है साथियों इस छेत्र में गन्ने की पैदावर खुब होती है भाजपा सरकार ने हमेशा गन्ना किसानों के हितों को सर्वो पर ही रखा है इस साल के बजेट में भी गन्ना किसानों से जुड़ा एक अहम फैसला लिया गया है सुगर कोपरेटिव द्वारा दोजार सोला सत्रा के पहले के गए पेमेंट पर टैक्स में छूट दी गई है और इसे सुगर कोपरेटिव के उपर जो दस हजार करोड रुपिय का बोग था जो यूपिय सरकार उनके सर पर डाल के गई थी उन दस हजार करोड रुपिय का फाइदा ये मेरी सुगर कोपरेटिव को होने वाला है आप सभी को ये भी पता है कि हमारी सरकार इथेनौल के उत्पादन पर कितना जोर दे रही है इथेनौल का उत्पादन बढ़ने से गन्ना किसानों की आई भी बढ़ रही है बीते नव वर्षों में पैट्रोल में इथेनौल की ब्लेंडिंग को बढ़ा कर देड़ परतिशत से 10 परतिशत किया जा चुका है अब सरकार पैट्रोल में 20 परतिशत इथेनौल ब्लेंडिंग का लग लेकर चल रही है जितना ही देश इतिशा में आगे बढ़ेगा उतना ही हमारे गन्ना किजानों को भी फाइदा होगा भाई और बहनों खेती हो इंदस्री हो तूरिजम हो बहतर सिक्षा हो बहतर स्वास्त हो इस सब कोच अच्छी कनेक्टिविटी से और ससक्त होते हैं इसलिए बीते वर्सों में हम करनाटका की कनेक्टिविटी पर बहुत अधिक फोकस कर रहे हैं 2014 से पहले के 5 वर्सों में करनाटका में रेलिवे का बजट कुल मिलाकर 4000 करोर रुपिय था जबकि इस वर्स करनाटका में रेलिवे के लिए साड़े साथ हजार करोर रुपिय रखे गए हैं इस वक्त करनाटका में रेलिवे के लगबग 45,000 करोर रुपिय के प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है आप सोच सकते हैं कि इसके करनाटका में कितने लोगों को रोजगार मिल रहा है बेड़गावी का आदुनिक रेलिवे स्टेशन देखकर हर किसी को अस्चरे भी होता है हर किसी को गर्ब भी होता है इस आदुनिक रेलिवे स्टेशन से यहां सुविदाय तो अधिक हुई है रेलिवे को लेकर भी स्वाद भी बढ़ रहा है ऐसे शांदार स्टेशन पहले लोग विदेशों में ही देखते थे अब भारत में भी ऐसे स्टेशन बन रहे है करनाटका के अनेक स्टेशनों का रिल्व स्टेशनों का ऐसे ही आधुनिक अवतार में सामने लाया जा रहा है लोगदाग गाडप्रवा लाइन की डबलिंग से अब सफर तेज होगा और सुरक्षित होगा इसी प्रकार जिन नई रेल लाइनों पर आज काम सुरू हुआ है वे भी इस ठेत्र में रेल नेटवर्क को ससक्त करेगी बेडगावी तो एजुकेशन, हेल्थ और टुरिजम के लियाद से एक बड़ा सेंटर है ऐसे में अच्छी रेल कनेक्टिविटी से इन सेक्टर्स को भी लाब होगा भाई और बेनों बाजपा की डबल इंजिन सरकार तेज विकास की गारंटी है डबल इंजिन सरकार कैसे काम करती है इसका उदारान जल जीवन मिशन है साल 2019 तक करनाटका के गावों में सिर्फ 25 प्रतिशत परिवारों के पास घर में नल से पानी के लिए कनेक्शन था आज करनाटका में नल से जल की कवरेट डबल इंजिन सरकार के कारां हमारे मुख्यमंत्री जी के सक्रिय प्रयासों के कारां आज कवरेट साथ प्रतिशत से अधिक हो चुकी है यहां बेड़गावी के भी दो लाग से भी कम घरों में नल से जल आता था आज ये संख्या साड़े चार लाग पर पार कर चुकी है हमारी गाउं की बेहनों को पानी के लिए बटकना न पड़े सिर्फ इसी के लिए ही इस मजेट में साथ हजार करोर रुपे दिये गए है भावी और बेहनों बीजेपी सरकार समाच के हर उस छोटे से छोटे वर्क को ससक्त करने में जुटी है जिसकी पहले की सरकारों ने सूध नहीं ली थी बेड़गावी तो कारीगरों हस्त सिल्पियों का शहर रहा है ये तो वेनुग्राम यानि बांस के गाउं के रुप में मश्यूर रहा है आप याद कीजिए पहले की सरकारों ने लंबे समय तक बांस की कटाई पर रोक लगा दी थी हमने कानून बढ़ला और मांस की खेती और व्यापार के रास्ते खोल दी है इसका बहुत बड़ा लाब मांस का काम करने वाले कलाकारों को हुआ है मांस के अलावा यहाँ दूसरे क्राप का काम भी खूब होता है इस वर्ष के बजट में पहली बार ऐसे साथियों के लिए हम पीएम विश्व कर्मा योजना लेकर आये हैं इस योजना से ऐसे सभी साथियों को हर प्रकार की मदद दी जाएगी साथियों आज जब मैं बेड़गा भी आया हूँ तो एक और विशे पर अपनी बात रखना जरूर चाहूँगा मैं अपको याद दिलाना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस किस तरह करनाटका से नफुरत करती है करनाटका के नेताओं का पान कॉंग्रेस की पुरानी संस्कृति का हिस्सा है जिस किसी से भी कॉंग्रेस के परिवार विशेश को दिक्कत होने लगती है उसकी कॉंग्रेस में बेजजती शुरू कर दी जाती है इत्यास गवा है कि कॉंग्रेस परिवार के आगे एस निजलिंग गपा और विरेंदर पाटिल जी जैसे नेताओं का अपमान कैसा किया गया था हर करनाटक के लोग जानते है अब एक पर फिर कॉंग्रेस का एक विशेश परिवार के आगे करनाटक आगे एक और नेता का अपमान किया गया है साथियों इसी धर्ती के संतान पचास वर्ष जिनका सौंसद्य कार्यकाल रहा है मलिकार जुन खरगे जी का मैं बहुत सम्मान करता हूँ उन्होंने जनता की सेवा में अपने से जो कुछ भी हुआ करने का प्रयास किया है लेकिन उस दिन मैं देखकर बहुत दुखी हो गया जब कॉंग्रेस का अभी अधिवेशन चल रहा था था इस गड़ में उस कारकम में सबसे बड़ी आयू के व्यक्ति राजनिती में सबसे सीनियर वहाँ पर खरगे जी मौझूद थे और वो उस पार्टी के ध्रत थे दूप थी जो भी सब खड़े थे उन सब को दूप लगना बहुत वाबाविक था लेकिन दूप में वो छत्री का सवभाग्या कॉंग्रेस के सबसे बड़ी आयूवाले सबसे सीनियर कॉंग्रेस के प्रमूख खरगे जी कोई नसिब नहीं हुआ बगल में किसी और के लिए चाहता लगा लगया था ये बताता है कहने क्यों तो खरगे जी कॉंग्रेस अद्यक्ष है लेकिन कॉंग्रेस में जीतर उनके साथ बरताव होता है वो देखकर पुरी दुनिया देख भी रही है और समझ भी रही है कि रिमोट कंट्रोल किसके हाथ में है परिवार वाग के इसी संकंजे में आद देश की अनेक पार्टिया जखड़ी हुई है इसी संकंजे से हमें देश को मुक्त कराना है इसलिए कॉंग्रेस जैसे दलों से करना टका के लोगों को भी सतर करहना है और ये कॉंग्रेस के लोग इतने निरास हो गए है इतने निरास हो गए अब तो वो सोते हैं जब तक मोदी जिंदा है उनकी दाल गलने वाली नहीं है और इसलिए सारे आतकर कह रहे हैं मर्जा मोदी, बर्जा बोदी नारे बोल रहे हैं मर्जा मोदी कुछ लोग कब रखोने ने बिजी हो गए वो कह रहे हैं मोदी तेरी कपर खुड़ेगी मोदी तेरी कपर खुड़ेगी लेकिन देश कह रहा है मोदी तेरा कमल खिलेगा साथियों जब सच्ची नियत के साथ काम होता है तब सही विकास होता है डबल इंजिन सरकार की नियत भी सच्ची है और विकास की निष्ठा भी पक्की है इसलिए हमें इस विश्वास को बनाय रखना है करना टका के देश के विकास को गती देने के लिए हमें यूही आगे बढ़ना है सबका प्राया से ही हम देश को विक्सित बनाने के सपने को पूरा कर पाएंगे और मैं आज यहां कारकम में थोड़ा देर से पहुँचा हेलिकॉप्टर से पूरे रास्ते पर बेड़ गाउने जो स्वांगत किया है जो आशिरवाद दिये है माताएं, बेहने, बुजूर, बच्चे अभूत पुर्वत रश्य था मैं बेड़ गावी के करनाटका के इस प्यार के लिए सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ सर जुका करके उनका धन्यवाद करता हूँ आज की मेरी करनाटका की यात्रा भी विशेथ है क्योंकि आज सुबे मैं शिमोगा में था और बहाँ पर एरपोर्ट करनाटगा की जनता को सुप्रत करने का मुझे सवभागे बिला लेकिन साथ साथ हमारे बरिष्ट नेता ये दुरजप्रा जी का जन्मदिन की शुब कामनाए देने का भी मोका मिला और शिवो मोगासी यहां आया तो आप सबने तो कमाली कर दिया ये प्यार ये आशिरवात मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ बेड़ गावी के मेरे प्यारे भाईयो बहनों करनाटगा के मेरे प्यारे भाईयो बहनों मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ यह आप जो मुझे प्यार दे रहे ने, आप जो हम सब को आसिरवाद दे रहे ना, मैं इसे ब्याज समेत लोटाओंगा। और करणाटका का विकास करके लोटाओंगा, बेड़गावी का विकास करके लोटाओंगा, फिर एकमार आपको बहुत-बहुत धन्यवाद, मेरे साथ बोलिये भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, बहुत-बहुत धन्यवाद. झाल झाल